2023 में देवताओं के गुरु बृहस्पति बनाएंगे गजलक्ष्मी राजयोग। कुछ राशियों के लोग हो सकते हैं माला माल। पावरफुल विपरीत राजयोग से कुछ राशि वालों की चमक सकती है किस्मत। गुरु बृहस्पति करेंगे मेष राशि में प्रवेश।
जय श्री राम। 2023 में गुरु बृहस्पति बनाएंगे गजलक्ष्मी राजयोग। कुछ राशियों के लोग हो सकते हैं रंक से राजा। इस पावरफुल विपरीत राजयोग बनने से कुछ राशि वालों की किस्मत चमक सकती है तो कुछ को हानि भी होगी। गुरु बृहस्पति करेंगे मेष राशि में प्रवेश। वैदिक ज्योतिष के अनुसार साल 2023 में कई ग्रह राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, जिसमें देवताओं के गुरु बृहस्पति का भी नाम शामिल है। आपको बता दें, गुरु ग्रह 22 अप्रैल 2023 को मेष राशि में गोचर करने जा रहे हैं, जिससे विपरीत राजयोग का निर्माण हो रहा है और इस राजयोग का कुछ राशि के जातकों को विशेष लाभ होने के आसार बन रहे हैं। कौन-कौन सी राशि हैं, आइए बात करते हैं। पहली राशि है मेष राशि। गुरु ग्रह के गोचर से बनने वाले गजलक्ष्मी राजयोग से इस राशि के जातकों का समय अच्छा हो जाएगा। करियर में सफलता मिलने के प्रबल योग बन रहे हैं, प्रबल संभावनाएं हैं। नौकरी के नए और अच्छे मौके आपको मिल सकते हैं। इस अवधि में यदि आप नौकरी बदलने का सोच रहे हैं तो बदल लीजिएगा। जो कारोबारी जातक हैं, जो व्यावसायिक लोग हैं, जो बिजनेस करते हैं मेष राशि वाले, उनको व्यापार में या बिजनेस में अच्छा मुनाफा हो सकता है, अच्छा प्रॉफिट हो सकता है इस समय। गुरु ग्रह का यह गोचर मेष राशि वाले जातकों के लिए, मेष राशि वाले व्यक्तियों के लिए विशेष फलदायी साबित हो सकता है। दूसरी राशि जिनको लाभ मिलेगा वो है मिथुन राशि। गुरु ग्रह के स्थान बदलने से इस राशि के जातकों को, यानी मिथुन राशि के जातकों को भाग्य का पूरा साथ मिलने की प्रबल संभावनाएं बन रही हैं। आय और आय के स्रोत में वृद्धि होगी। वहीं कई व्यक्तियों को तो निवेश से भी लाभ मिल सकता है। नौकरी पेशा जो व्यक्ति हैं, जो लोग नौकरी करते हैं, उनको प्रमोशन मिल सकता है, वेतन वृद्धि का लाभ मिल सकता है। यूं कहें तो मिथुन राशि वालों को आर्थिक स्थिति में जबरदस्त फायदा देखने को मिलेगा इस गोचर के दौरान। तीसरी राशि जिसको लाभ मिलेगा वो है कर्क राशि। विपरीत राजयोग बनने से कर्क राशि के लोगों की किस्मत कहीं ना कहीं चमकती हुई दिख रही है, क्योंकि यह योग आप लोगों की गोचर कुंडली के दशम भाव में बनने जा रहा है।
जिसे कर्म और नौकरी का भाव यानी कर्म और नौकरी का स्थान माना जाता है दसम भाव को कुंडली के अंदर। इसलिए इस समय आपको नई नौकरी या नए काम के प्रस्ताव आ सकते हैं। नौकरी चेंज करने का सोच रहे हैं तो अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। मनचाही जगह ट्रांसफर हो सकता है और आर्थिक उन्नति तो होगी ही होगी। चौथी राशि जिसको इस गोचर से लाभ होगा वो है धनु राशि। धनु राशि के जातकों को धन लाभ होने की प्रबल संभावनाएं बनेंगी। कारोबार या नौकरी में समय अच्छा रहने वाला है। कार्यस्थल पर सहकर्मियों या आपके अधिकारियों का पूरा सहयोग आपको इस दौरान मिलता रहेगा। घर में खुशी का माहौल रहेगा और आपका जो पर्सनल लाइफ है, जो निजी जीवन है, उसमें भी काफी अच्छा महसूस आप करेंगे। पांचवी राशि मकर राशि, जिसको लाभ मिलेगा। मकर राशि वालों, आप लोगों को विपरीत राजयोग लाभप्रद सिद्ध हो सकता है, क्योंकि यह योग आपकी राशि से चतुर्थ भाव में बनने जा रहा है और चतुर्थ भाव को भौतिक सुख और माता का स्थान माना गया है। इसलिए इस समय आपको सभी भौतिक सुखों की प्राप्ति हो सकती है। आप इस समय वाहन या प्रॉपर्टी खरीदने का मन बना सकते हैं। वहीं इस वक्त आपको पैसा कमाने के कई अच्छे मौके मिलेंगे। बड़े लोगों से आपके संपर्क बढ़ेंगे और आपको इससे भविष्य में लाभ भी होगा। वहीं इस समय आपका माता के साथ भी संबंध अच्छे रहेंगे। माता के स्वास्थ्य में अगर कोई दिक्कत है तो उसमें भी कमी आएगी, अगर कोई परेशानी है तो उसमें कमी आएगी। मां के सहयोग से धन प्राप्ति के प्रबल योग आप लोगों के लिए बन रहे हैं। ये थी जानकारी बृहस्पति के गोचर की। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से जय श्री राम।